तो जैसा कि हम लोग देख रहे हैं, इसे integrate करने के लिए में दिया गया है, यह rational function है, उपर से यह improper दिख रहा है, नीचे 4 degree का polynomial है, उपर भी 4 degree का polynomial है, तो क्या किया जाए, तो सबसे पहले आपको इसको proper बनाना पड़ेगा, तब partial fraction करेंगे, चलिए एक काम हम लोग कर लेते है x square को t assume कर लेते हैं, हम replace नहीं कर रहे हैं, सिफ t substitute कर रहे हैं, तो यह क्या हो जाएगा, t plus 1 और t plus 2 ओवर t plus 3 और t plus 4 हो जाएगा, multiply कर दो, आप तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, t square plus 3t और plus 2, denominator में क्या जाएगा आपका, t square sum of the numbers 70 और product of the number 12, यह हो गया 12, अब देखे, divide कर लेते हैं हम लोग, divide बड़े अराम से कर लेते हैं, उसी तरह से कैसे करते हैं हम लोग, यह हो जाएगा, आप पर t square plus 3t plus 2, numerator हो गया, denominator से divide करना है, t square plus 70, और plus आपका हो गया 12, एक बर जा रहा है t square upon t square 1, देखे जाएगा t square plus 70, और plus 12, sign change, higher term कटा, ठीक है, क्या बचा आपका, minus का 40, और minus का यहाँ पर 10 आजा, अब polynomial के degree कम हो चुकी है, तो क्या लिख लें हम लोग, इस expression को लिख सकते हैं, that could be written as a 1 plus, ठीक है, minus 40 minus 10, तो बलकि minus ही लिख लिख लिया जाए न, 40 plus 10 over, यह linear factor के form में लिखते हैं, t plus 3 और t plus 4, तो t plus 3, अब यह proper बन चुका है न, इस चीज़ का partial fraction हम लोग कर लेते हैं, तो यह हो जाएगा आपका, 40 plus 10 over t plus 3 times t plus 4, that is, a upon the linear factor t plus 3, और plus b upon linear factor t plus 4 हो गया, तो a की value निकालने के लिए हम लोग क्या करते थे, यहाँ पे direct कर रहे हैं हम लोग, t plus 3 को close कर लेते हैं, hide कर लेते थे, और t की value minus 3 place कर दीजिए, जो बचा आपके पास, तो minus 3 place करेंगे, तो यह हो जाएगा minus 12 plus 10, minus 2 और यहाँ से 1 आ जाएगा, तो a के value minus 2 आ गई, अब b की कैसे निकालेंगे, b के नीचे t plus 4 है, 0 place कर दीए, तो t के value minus 4, place कर दीजिए, rest of expression में, t plus 4 को height करके, तो minus 4 रखेंगे, तो minus 16 plus 10, कितना हो जाएगा आपका minus 6, minus 6 और नीचे आ गया आपका minus 1, तो 6 आ गया, तो b की value आ गया आपकी 6, ठीक है, अब original था क्या आपका, इसका मतलाब कि जो आपका original expression था, ये integral, अब नीचे continue करिएगा, integration of, this could be written as a 1 minus, ठीक है, क्या लिख सकते हैं, minus 2 by, और t की जगा पर आपके क्या है, x square था, तो x square प्लस 3 और प्लस 6 अपान x square प्लस 4 dx, ठीक है, तो ये integral हो गया आपके पास, ये space हम खाली कर रहे हैं, अब देखिए क्या हो गया, इस integral को कायदे से आप break कर लीजिए, तीन integral में, ये हो जाए 1 dx, और minus, minus plus हो जाएगा, 2 constant बाहर आजाएगा, क्या हो जाए 1 upon x square प्लस 3 dx, और 6 बाहर आजाएगा, minus 6, 1 upon x square प्लस 4 dx, अब देखिए सब, इसका x हो गया, प्लस 2, इसका क्या हो गया, 10 inverse, तो ये root 3 का square लिख लिजिए, क्या हो जाएगा, 10 inverse x by a, 1 by a, मतलब root 3, और 10 inverse x by a, x by a मतलब root 3, इसके बाद, minus 6, ये 4 upon 2 का square लिख लिखेंगे, क्या हो जाएगा, 1 by a, और 10 inverse x by a, मतलब 2, प्लस indefinite consistency, ये 3 आजाएगा आपका, 2 by root 3 लिख सकते हैं यहाँ पर, तो 2 by root 3 लिख दे रहे हैं, आप next step पर करके लिख दीजिएगा, ये हो जाएगा आपका 3, तो that is your final answer,